Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ICCA Arabian T20 LEAGUE की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर the vision shipping versus jump education CC के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके अलावा आपको यहाँ पर क्वालिफायर टी ट्वेंटी के वीडियोस मिल जाएंगे, इसके अलावा यहाँ से वुमेन्स टी ट्वेंटी वगैरह के वीडियोस मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाकर आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को दस बजकर तीस मिनट पर आईसीसी एकेडमी दुबई यूएई में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बहुत ही अच्छे खासे रन बनते हैं इस, इस विकेट पर, डेढ़ सौ के प्लस आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करूँ तो आंकड़े इक्वल ही है, तो इतना कुछ खास टॉस मायने रखेगा नहीं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा बहुत हावी यहाँ से टीवीएस रह सकती है, क्योंकि रिसेंटली सीबीएफएस टी ट्वेंटी की फाइनल जीतते हुए आ रही है। और कब जीती उन्होंने, तो कल ही जीती है आ, उन्होंने C B F S T twenty. इससे पहले बुखातिर फिफ्टी ओवर्स के अंदर भी इन्होंने विजय, अ, अ, इन्होंने जीत हासिल की यहाँ से टीवीएस ने। तो रिसेंटली ये टीम जो है यहाँ से किसी को भी टक्कर दे सकती है, तो यहाँ से GED, GED के लिए ये मैच थोड़ी सी आ, कांटे की टक्कर हो सकती है। बात करें ऐसे टीवीएस की, दो मैच के लिए जहाँ से दोनों ही मैच जीतती हुई आ रही है। देखो पहली मैच के अंदर ऐसे शाकिब महमूद खेले थे, दूसरे मैच की बात करूँ तो वो खेले नहीं, लेकिन मैंने यहाँ से इनको ऊपर रखा हुआ है क्योंकि आ, ये जो मैच है ये मैच ये खेलते हुए नजर आएंगे, और अगर खेलेंगे तो सीधा ओपनिंग भी करेंगे, साथ में ऐसे चार ओवर्स पूरी भी करेंगे। बैटिंग और बॉलिंग दोनों इसे एडवांटेज देंगे। यहाँ से Shakib Mahmood very important pick करेंगे, अगर खेलते तो इनको सीधा लेके जाना है। उबैदुल्ला मोहम्मद की बात करूँ तो ये इतने इफेक्टेड नहीं रहेंगे। देखो लास्ट मैच वो जो खेले थे वहाँ पर इन्होंने इक्कीस रन भी किए थे, चार ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी जहाँ पर तीन विकेट्स भी निकाला था। लेकिन इस मैच के लिए इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रह सकता है, क्योंकि अगर साकिब महमूद खेलेंगे तो यहाँ से सलमान खान जूनियर और साकिब महमूद ओपनिंग करवाएंगे, इसके बाद वन डाउन मोहम्मद नदीम आएंगे, और यहाँ से उसका जो बैटिंग ऑर्डर है उबैदुल्ला मोहम्मद का यहाँ से सातवें आठवें नंबर पर बैटिंग ऑर्डर जा सकता है। तो बैटिंग से इतने इफेक्टेड नहीं रहेंगे, हालांकि अगर चार ओवर्स करवाएंगे तो एक, एक दो विकेट चटका सकते हैं। तो एज अ प्लेयर यहाँ से डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो। सलमान खान जूनियर रिसेंटली जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, तो ये डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। बैटिंग सेक्शन से दिखेगा आपको और उनको सीधा लेके जाना है।
मोहम्मद नदीम की बात करो तो ये हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करवा रहे हैं। विकेट्स की बात करो तो पिछले दोनों मैच के अंदर विकेट्स निकाल रहे हैं और इस टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी अच्छा किया हुआ है। देखो मेरी हमेशा से चॉइस रहते हैं Mohammad Nadeem as a captain और वाइस कैप्टन के तौर पर मेरे लिए बेस्ट पिक यहाँ से हमेशा मोहम्मद नदीम ही रहते हैं। अगर शाकिब महमूद नहीं खेले तो यहाँ से सीधे कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए हम लोग इनको ही लेके जाएंगे, वरना फिर ऐसे भी आप लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। Umar Arshad wicket keeping section से दिखेगा, देखो इनका भी बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहा है। मैं लगभग यहाँ से पिछली पाँच या छः टूर्नामेंट कवर कर चुका हूं, जहां पर उनको पहली बार लास्ट मैच के अंदर चौथे नंबर पर बैटिंग करते हुए देखा, वरना फिर ये नौवें दसवें नंबर पर ही बैटिंग के लिए आते हैं। तो ये इतने शायद मैं इनको सजेस्ट ना करूं, अगर सामने वाली टीम से अगर कोई अच्छा विकेट कीपर मिल जाता है तो मैं ऐसे उमर अरशद को ड्रॉप कर सकता हूँ। बाकी Ali Abid very important pick रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर उन्होंने एक विकेट निकाली थी, लेकिन बैटिंग से ये जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। अभी रिसेंटली शायद यहाँ पर इन्होंने C B F S T twenty के अंदर सेंचुरी भी लगाई है, तो रिसेंटली जबरदस्त फॉर्म में कमबैक किया हुआ है, तो इनके ऊपर भरोसा पूरा करेंगे। आ, नासिर फराज की बात करो तो प्लेयर अच्छा है लेकिन इनकंसिस्टेंट है। देखो परफॉर्मेंस देगा तब यहाँ से बड़े बड़े परफॉर्मेंस दे सकता है, इवन यहाँ से टी ट्वेंटी वगैरह में सेंचुरी तक लगाने की क्षमता रखता है, लेकिन आ, पिछले कुछ मैचेस के अंदर इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, तो इनको बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो और ट्राई करना है। सज्जाद मालूक रेगुलर बेसिस पर ओवर्स करवाते नहीं, लेकिन कल की बात करूँ मैच में फाइनल मैच के अंदर ओवर्स भी करवाई थी, इवन दो विकेट्स भी निकाले थे, तो इस हिसाब से आप लोग इनको डिफरेंस में थोड़ा सा रिस्की खेलना चाहो तो ऐसे इस प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो सज्जाद मलूक के ऊपर, क्योंकि यहाँ से अगर दो से तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई तो यहाँ से एक से दो विकेट चटका सकते हैं। बात करें ऐसे Mohammad Ikram Janjua as a difference में आपके लिए एक पिक बन सकती है। एक विकेट निकाला था दो पॉइंट चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, अगर ओवर्स करवाएंगे तो ऐसे इफेक्ट रह सकते हैं, लेकिन थोड़े से रिस्की रहेंगे। वाहिद अहमद को सजेस्ट नहीं करूंगा मैं, बहुत ज़्यादा रिस्की रहेंगे। जवार गनी को ट्राई कर सकते हो, ये भी देखो ज़्यादातर ओवर्स करवाई नहीं, लेकिन अगले मैच के अंदर ऐसे दो से तीन ओवर्स की गेंदबाजी भी करवा सकते हैं। रोहित वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, इनको डेफिनेटली लेके जाना है, किसी भी कॉस्ट पर इनको नहीं छोड़ना है। स्टार्टिंग में यहाँ से उबैदुल्ला मोहम्मद और मोहम्मद इकराम जंजुआ ने स्टार्ट किया था, अली आबिद और यहाँ से मोहम्मद इकराम जंजुआ ने डेथ में डाला था। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी वहाँ पर चेंजेस वगैरह करने की। तो बात करें ऐसे टीम GED की, जो कि दो मैच के लिए जहां से दोनों ही मैच ये भी जीतती हुई आ रही है, लेकिन यहाँ पे इनकी दाल गलने वाली नहीं है। ओपनिंग में यहाँ से साजिद इकबाल और यहाँ से शहजाद अली दोनों ने ओपनिंग किया। अभी इंपॉर्टेंस की बात करें तो देखो ओवरऑल रिकॉर्ड तो काफ़ी अच्छे है, लेकिन शुरुआत के अंदर इनकी विकेट्स वगैरह गिर सकती है, तो शायद ये दोनों अभी के लिए बहुत ज़्यादा रिस्की रहेगी। हालांकि कुछ रिस्क लेना चाहो तो यहाँ से इन दोनों में से किसी एक प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो। बलराज सिंह ओके ओके रहेंगे, इनको थोड़ा सा रिस्क के तौर पर इनको भी ट्राई करना है। पहली मैच के अंदर अट्ठाईस किए थे, दूसरी मैच के अंदर सिर्फ दो रन किए। बाकी बात करें ऐसे अली टीपू, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनका पूरा नाम है अली टीपू सुल्तान, तो टीपू टीपू सुल्तान है ये, और कभी भी सामने वाले के ऊपर यहाँ से तोप बरसा सकते हैं। पहली मैच की बात करूँ तो विकेट नहीं मिला था, लेकिन चार ओवर्स की गेंदबाजी दोनों मैच के अंदर करवाई। ओवरऑल आठ मैच के अंदर आठ विकेट है, करीबन इकतालीस के से दो सौ बयालीस रन है, और बैटिंग से अपने आप को पुरवार किया है दोनों मैच के अंदर।
तो मोहम्मद सलमान को आप लोग ट्राई कर सकते हो। देखो इस प्लेयर के ऊपर शायद ज़्यादातर जनता की नज़र होने वाली नहीं है, लेकिन आप लोग यहाँ से इनको ट्राई कर सकते हो मोहम्मद सलमान को। बात करें ऐसे फर्नांडिस रवेलिनो फर्नांडिस जो कि करीबन तैंतीस की वजह से चौपन मैच के अंदर चौदह सौ अड़तालीस रन है। पिछली दो मैच की बात करें तो पहली मैच के अंदर यहाँ से फिफ्टी फोर रन किए थे, दूसरी मैच के अंदर यहाँ से उन्नीस रन किए। विकेट कीपिंग सेक्शन से I think शायद मैं इनको सजेस्ट कर सकता हूँ, आप लोग यहाँ से इनके साथ जा सकते हो। Asim Arshad very important pick रहेंगे, पिछली दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट्स निकाले हैं। पहली मैच के अंदर बैटिंग से भी इक्कीस रन किए थे, ओवरऑल चौपन मैच के अंदर करीबन अट्ठाईस की वजह से तेरह सौ तेरह रन है। मोहसिन इरशाद ओके ओके रहेंगे, इनको थोड़ा सा रिस्की खेलो तो ट्राई करना है। जमशेद को जरूर लेके जाना है यहाँ पर, इनको आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो। बाकी रिस्क लेना चाहो तो ऐसे रघुनाथ बेस्ट पिक है, बहुत ही अच्छा गेंदबाज है यहाँ पर, शुरुआत में और डेथ में दोनों में आएगा, तो यहाँ से इस प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो। बाकी अहमद जमन की बात करें तो अहमद जमन थोड़े से ओके ओके रहेंगे, लास्ट मैच खेले थे, देखो ओवरऑल उनके रिकॉर्ड्स कोई भी रहेंगे तो उनकी अपडेट मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो इसके लिए आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बाकी अभी के लिए इनको स्मॉल लीग में शायद मैं सजेस्ट ना करूं, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्शंस है, तो इतना बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। खासतौर पर मैंने इनके बारे में बताया बिन्नी रघुनाथ जो कि अच्छा प्लेयर है, और ये भी यहाँ से शुरुआत में और डेथ में दोनों में आए। देखो दोनों ही प्लेयर्स जो है यहाँ से शुरुआत में भी डाले और डेथ में भी आए थे, तो I think यहाँ से ट्राई करना चाहो तो दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो। रघुनाथ तो मेरी चॉइस है, लेकिन यहाँ से इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो अहमद जमन के ऊपर। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और उनके अपडेट वगैरह आपको telegram channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी वहाँ पर चेंजेस वगैरह करने की। देखो बहुत बड़ा स्क्वाड है, तो आपको टेलीग्राम से जुड़ना तो बनता है, क्योंकि यहाँ पर चेंजेस वगैरह होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो इसके लिए आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे मोहम्मद सलमान मेरे लिए सीधी पिक है, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी दिया और इनकी बैटिंग आने की संभावना है, इनकी बैटिंग आने की संभावना काफ़ी कम है मोहम्मद उमर अरशद की, तो इसके लिए यहाँ से मोहम्मद सलमान ही हमारे लिए बेस्ट पिक रहेंगे। बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से सलमान खान जूनियर, अली आबिद और यहाँ से आर फर्नांडिस हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी आप लोग चाहे तो रिस्क यहाँ पर किन के ऊपर ले सकते हो, तो ऐसे एच अहमद के ऊपर रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी एस अली बहुत ज़्यादा नीचे, सॉरी शायद इनका बैटिंग तो आ जाएगा, लेकिन इनका खेलना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, फिर भी रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो, ऊपर से खेला था। ऑलराउंडर सेक्शन में शाकिब महमूद खेल सकते हैं, देखो मैंने यहाँ से इनको ले लिया है, शायद खेल सकते हैं, तो इसके लिए मैंने इनको ले भी लिया है। यहाँ से मोहम्मद नदीम, ए अरशद और यहाँ से ए अली टीपू सुल्तान हमारी टीम के अंदर रहेंगे। फयाज अहमद को आप लोग ट्राई कर सकते हो, किन की जगह पर, यहाँ से अरशद की जगह पर आप लोग ट्राई करना चाहो तो फयाज अहमद को ट्राई कर सकते हो, रिसेंटली अच्छे फॉर्म में और अच्छा एडवांटेज दे सकता है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ से मोहम्मद जमशेद के साथ यहाँ से जवार गनी और इनके अलावा यहाँ से मोहम्मद रोहित हमारी टीम के अंदर रहेंगे। आप लोग यहाँ से उबैदुल्ला मोहम्मद को ले सकते हो, लास्ट मैच के अंदर जिस तरह से परफॉर्मेंस किया, लेकिन इस मैच के अंदर उस लेवल के परफॉर्मेंस की उम्मीद मत करना। बाकी सज्जाद मलुक तो वो करवाना ही रहे कंटिन्यूसली। बाकी इकराम जंजुआ को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। टीम की बात करो तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी कि कैप्टन रहेंगे मोहम्मद नदीम और वाइस कैप्टन यहाँ से शाकिब महमूद रहेंगे। अदरवाइज ऑप्शंस की बात करें तो सामने वाली टीम से अली टीपू सुल्तान बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए, आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। अली आबिद रिसेंटली अच्छे फॉर्म में, इनके इनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हो एज ए कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर। बाकी अभी के लिए तो मेरी टीम कुछ इसी तरह से रहेगी। याद रहेगी जो टीम है डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक का आपको करना क्या, आपको अच्छे से वीडियो को देखना है, अच्छे से एनालिसिस करना है। देखो वीडियो के थ्रू ही कई सारे मेरे दोस्त, कई सारे मेरे फ्रेंड्स यहाँ पर ग्रैंड लीग वगैरह जीते हुए, आज ही दो बंदों ने ग्रैंड लीग जीती हुए और उसके स्क्रीनशॉट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, एक बार अच्छे से देख लेना। तो वीडियो को एक बार अच्छे से देखना है, एनालिसिस करके टीम बनाओ, ग्रैंड लीग वगैरह जीतते रहो। बाकी मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।